नमस्कार दश्कों यूटूब के मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज हम चर्चा करेंगे मुलांक 5 की जिल लोगा कभी जनम किसी भी महिने की 5, 14 या तेज तारिक होता है उनका मुलांक 5 होता है बुलांक 5 का जो स्वामी ग्रह है वह बुद्ध है बुद्ध जो है बुद्धी का कारक है और बुद्धी से ही ज्यान आता है इस प्रकार पांच अंक वाले लोगों में बुद्धी वा ज्यान की कोई कमी नहीं होती यह overall अपनी पढ़ाई के लेवल में काफी अच्छे होते हैं, इनका बहुत इक्षमता काफी अच्छी होती है, ऐसे विशे जिसमें गूंड चीजों की जरुवत होती है, विशे में बड़ी हुश्यार होते हैं, इसलिए कारण यह घड़ीत और एकाउंट जैसे विशे और सा इनकी उमर हमेशा कम लिखाई देगी, दूसरा बुद के कारण, बुद क्योंकि टेजी से चलने वाला घ्रह है, इनमें भी काफी फूर्ती पाई जाती है, यह किसी भी काम को बड़ी चुस्ती फूर्ती से करते हैं, और काम करने की जती काफी तेज होती है, यानि काम में इ जोग देना, हसी मुझात करना, कुछ तो ऐसा मुड़ोगा, कुछ आइक दम आपको बिल्कु सीरियस मिलेंगे, बिल्कुल यानि आपको ऐसा लगेगा, जैसे कूप मंडुक कितना होते हैं, अपनी बात उनकी भार आपको निकल कहीं नहीं आएगी, इस तरीके से पाँच लोगों काफी अँची प्रक्टिकर एपरोच होती हैं जहां भी काम करते हैं वहां पे लोग इनको मानते हैं, वह इनके के पहचाल बन जाती हैं, जहां तक हम इनकी इनकी यात्राओं के बारे में बात करें तो इनकी यात्राओं को बहुत ज्यादा शोकीन होता है जगा जगा घूमने के शोकीन होते हैं जगा जगा ट्रैवलिंग करते हैं क्योंकि इनके मित्रों की संख्या इनकी लाइफ में खूब होती हैं मित्रों का समाइब बहुत अच्छी सब्जेक्ट जिसमें सब्जेक्ट और सम युरी कोंड घरो कुम्स इपनी तरह हते हैं पाइससे समस्ट ठरीका सिसी। सीधिक्स अच्छे अच्छे विजरुजाओ का पड़ने का इमची संथा होती produto chapters this अच्छी तरीके से समझ लेते हैं इसलिए शिक्षा का स्तर इनका अवराल बहुत अच्छा होता है बहुत अच्छी एक अच्छी घासी डिग्री ये लोग प्राफ्ट कर लेते हैं जहागा तक इनके विवाई जीवन की बात करें क्योंकि इनकी यूवा लगते हैं और सामने जढ़ दो बहुत अच्छा रहता है कि अनके विवाई हो जाएं जहाँ तक अब विवार की बात करें तो कारेस्तल पे तो इनका काम बहुत बढ़िया रहता है, जहां रहते हैं, वहाँ पे इनकी पहचान रहती है, लोग इनकी बात को मानते हैं, क्योंकि इनको लोगों से काम करना भी आता है, प्रैक्टिकल अपरोच होती है, काम भी बड़ी तेजी से करते हैं, इनको जो भी काम द सामने वाले से किस तरीके से हमें कौन सी बात करनी है तो ऐसे लोगों के अपनी बात करना अपनी परवावित करना अपनी से परमोशन करना ऐसे काम करने में बड़ी जादा सक्ष्म होते हैं जाता अगर इनकी हेल्थ की बात करें तो हेल्थ ओपर आल तो ठीक रहती है पर इनकी हेल्थ में दो मुख्य एफेक्ट आते हैं एक तो इनके ब्रेन में यह लोग क्योंकि बुद्धि का कारक है और दिमाग का भी कारक बुद्धि है इसलिए लोग सोचते हैं अगर बाइचांस बुदिन की कुल्डी में नेगेटिव एफेक्ट दे रहा है और अगर बुद्ध के कारणी को बारबर पड़ा में हो रही है तो उनको क्या होगा कि अगर बाइचांस की दिवा में कोई टेंशन आ गई तो यह उस बात को काफी देर तक अगर बुद्ध सही है तो अब बहुत अच्छी इंसे सला ले लिजेए सब ले लिजे बुद्ध इंको बहुत अच्छा गाइट करेंगा आपको बहुत अच्छे सलाकार बन जाएंगे पर बुद्ध नहीं के नेगेटिव हो गया तो यह अपनी उल्जन में फस्ट बुद्ध करी से दांस साफ करने से बुद्ध का दोश्ट समाथ होता है और यहीं बुद्ध जुआ इनको पॉजिटिव फैक्ट देने लगता है साथ ही इनको जो परब्लम होती है वो इनकी पाचन क्रिया से समंदित होती है यह यह सोचा विचारी ज्यादा करते हैं इसलि पाचन क्रिया से समंदित इनको कोई में प्राइबलम हो सकती है इस पर कार देखा जुल के लोग हो लाइफ में काफी सकसेस्फुल रहते हैं क्योंकि अपकी अपरोच होती है इनको पता होता है मिसह क्या करनी है दोस्त भी बड़ा सोच विचार के बनाते हैं और ऐसे दोस्त होते हैं चो इनकी तो उसमें भी बहुत अच्छा प्रोजेक्ट वर करेंगे, कोई भी चितरकारी वगारा का काम करेंगे, यानि ओवराल इनकी लाइफ में काफी कलरफूल लाइफ होती है, इनकी लाइफ में यानि है कि अपने सिंपल काम ही करेंगे, या आपको पेंटिंग के चेतर में भी दि लाइफ में काफी इंटलिएंट और काफी सक्सेस्फूल होते हैं, बस इनको ध्यान देना है कि इनका बुद्ध जो है, इनको नेगटिव इफेक्ट ना दे, उस बुद्ध के लिए इनको अपनी दाथ को फिटकरी से जुरू साफ करना चाहिए, इससे सादी दर्श को मैं अपना वीडियो समात करती हूँ, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है, तो कि रिपासे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और मेरे चैनल को सब्क्राइब कीजिए, नमस्कार दश को, जयमाता दी